Hello friends, my name is Monica and welcome to my channel Friends, कल हमने George Orwell के एक novel Animal Farm के बारे में पढ़ा था आज हम लोग George Orwell का एक next novel पढ़ेंगे जिसका नाम है The Road to Wigan Pier Friends, Wigan का मतलब होता है एक जगें एक जगें का नाम है ये, जो की England में है और पियर का मतलब होता है एक पुल जो कि टेंप्रेरी तोर पे बनाया जाता है जिससे जहाज से समान उतार के जमीन तक लाया जाता है फ्रेंड्स ये नोवल पब्लिश हुआ था 1937 में और जॉर्ज और वेल इसके राइटर रहे है फ्रेंड्स ये तू पार्ट्स में डिवाइडिड है जो आपका फर्स्ट पार्ट है उसमें सेवन चैप्टर है उसमें हर एक चैप्टर में कुछ ना कुछ डिफरेंट चीजां डिस्क्राइब की गई है जो कि कॉल माइनर्स के बारे में है फर्स्ट चैप्टर में डिस्क्र family coal miner का काम करती है जो पूला खदाने होती है उन में से कोई इन के लिवग कंडिशन के बारे में चाप्टर 1 में एक्स्प्लेंग किया है Now chapter 2 Chapter 2 और वेल खुद बताते हैं कि वो कोल माइन में गए और उन्हों ने वहां जाके बहुत करीब से कोल माइन को और कोल माइनर को अब्जर्व किया कि ये काम वाकई कितना मुश्किल है और वेल ने इसे नर्क कहा है और वेल ने कहा है आप नर्क के बारे में आप हल के बारे में जो कुछ भी इमाजिन कर सकते हैं सब कुछ वहां कोल माइन में आपको मिलेगा कोईले की खदार में आपको मिलेगा आप अगर हुमिडिटी गर्मी आप अगर अंधेरा कुछ भी ऐस वागेरा डिस्क्राइब कर सकते हैं नर्क के बारे में तो everything is in coal mine. Now chapter 3, chapter 3 में और विल डिस्क्राइब करते हैं जो coal miners हैं उनकी financial condition के बारे में और उनकी hygiene के बारे में. क्योंकि जो coal miners हैं उनको अपनी hygiene के लिए ना उतना financial support मिलता है और ना ही उनके पास अतना time है कि वो coal mine का काम करने के बाद, कोईला खदान में काम करने के बाद अपने आपको hygiene भी रख सके. नाव चलते हैं chapter 4 की तरफ, chapter 4 डिस्क्राइब करता है situation of the industrial north, जो industry है जहां पर ये coal mines है, वहां पर housing कैसी है, उनकी housing shortage है, वहां रहने की जगह नहीं है, जहां ये poor लोग बहुत ही खराब condition में रहते हैं, वहां पर छुटे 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 lodges बने हुए हैं, इनके लिए नहीं है जिसमें पूरी family रह सके, छुटे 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 lodges में बहुत भीड़ भाड़ वाली जगहें पे इनको रहना पड़ता है, chapter 5 एक्सप्लेइन करता है, अनेंप्लाइमेंट के बारे में, कि जो इन coal miners को जतना employment मिलना चाहिए, उतना नहीं मिल रहा है, और इनकी life क के बारे में explain करता है, chapter 6 explain करता है, एक coal miner को food किस तरह का मिलता है, उनके पास इतना पैसा नहीं होता, कि वो बहुत अच्छा food खा सके, बहुत healthy food खा सके, इसलिए वो spicy food खाते है, spicy food खाने के पीछे, Orwell ने उनका reason बताया है, कि वो अपनी life में कुछ spice add करना चाहते है, वो spicy और tasty, taste and rich food खाते हैं, ना कि nutrition and rich, chapter 7 में Orwell ने describe किया है, industrial towns के बारे में, कि वो कितनी गंदी जगह है, जहां पे ये लोग रहते हैं, जो coal miners है, जो कोईला मालिकों को इतना अमीर बना लते हैं, वो खुर किन कंडिशन में रहके coal mining का का काम करते हैं, इंग्लैंड में, Friends, अब इसके Part 2 के बारे में पढ़ते हैं, Part 2 में explain किया है, एक ऐसे की तोर पे, like Part 1 में Orwell ने 7 chapters दिये थे, Part 2 को Orwell ने के ऐसे की तोर पे रखा है, पार्ट 1 में जहां पे उन्होंने पूर कंडिशन के बारे में बताया था, गरीब लोगों की, वहीं Part 2 में Orwell ने कुछ questions किये हैं, जिनके basis पे वो ये जानने की कोशिश कर रहे हैं, क्या coal miners की कंडिशन इससे बहतर नहीं हो सकती, क्या कोई और तरीका नहीं है, जिससे coal miners की, और ये poor people की condition को better बनाया जा सके, जैसा कि हम लोग पहले बात कर चुके हैं, पिछले कुछ वीडियो में, कि George Orwell सोशलिजम के उपर बहुत जोर देते हैं, George Orwell मानते हैं, कि अगर लोग तंतर आ जाता है, तो सारी जो working class है, उसके life पे बहुत अच्छा असर पड़ेगा, और उनको forcefully काम नहीं कराया जाएगा, George Orwell ये कहते हैं, कि वो खुद सोशलिजम के फेवर में हैं, और वो ये कहते हैं, कि बहुत साही लोग सोशलिजम से benefits पा सकते हैं, नेक्स्ट में, नेक्स्ट George Orwell ये कहते हैं, कि for more complex emotional reasons, George Orwell कहना चाहते हैं, कुछ reasons की वजए से, कुछ अमीर लोग सोशलिजम के फेवर में नहीं हैं, उनके according, वो कुछ ऐसे लोगों को point out करते हैं, जो सोशलिजम के फेवर में नहीं हैं, इस पे George Orwell अपने point of view रखते हुए बोलते हैं, कि या तो सोशलिजम बहुत straight forward है, इसकी वज़े से कुछ selfish लोग, अपने कुछ selfish motives पूरा करने के लिए उसको favor नहीं कर रहे हैं, और या फिर उनको समझ ही नहीं आ रहा है, कि सोशलिजम की वज़े से poor people की life में क्या changes आएंगे, या वो ऐसा मानते हैं, कि सोशलि पूरिजम को favor नहीं करते हैं, friends, यह तो था हमारा आज का novel, The Road to Vegan Pier, अब हम लोग कुछ important nodes देख लेते हैं, जो मैंने आपको अलरी मिनिंग बता दिया है, पियर का मतलब एक structure होता है, एक पुल लगाली शियाब, एक पुल होता है, जो रोड से लेके, जो सर्फेस से लेके, स जगें का नाम है, विगिन बेसिकली famous था, कॉल माइनर्स के लिए, अपनी ugliness के लिए, विगिन एक बहुत famous जगे थी, इंगलेंट की, और नेक्स है हमारा, और्विल के biographer, और्विल के biographer कौन रहे हैं, बर्नार्ड क्रिक, friends, और्विल की जो जीवनी है, उसे लिखा है, ब इन्होंने जो भी राइटिंग सबनी लिखी हैं, वो basically, socialism के revolve, around revolve करती हैं, और ऐसे ही कुछ मिलते जुलते, topics पे based हैं, तो friends, ये था हमारा the road to vegan peer, फिर मिलते हैं, एक next novel के साथ, एक next video में, तब तक के लिए, stay healthy, stay fit, stay happy, thank you so much, अगर आपको पसंद आए, तो like और सब्सक्र